दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको नीम आयल के बारे में बताऊंगा कि कैसे नीम आयल हमारे गार्डन में लगे हुए सभी पौधों को कीड़े मकोड़ों से बचाता है। साथ में ये बहुत अच्छा एक फंगीसाइड भी होता है और इसका इस्तेमाल आप पौधों पर स्प्रे के तौर पर भी कर सकते हैं और इसे आप मिट्टी में पानी में घोल कर भी दे सकते हैं, जिससे मिट्टी में होने वाली बीमारियों से भी यह हमारे पौधों को बचाएगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आपको मिलेगी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नीम आयल के बारे में कि नीम आयल क्या होता है, इसे हमारे पौधों पर कैसे इस्तेमाल करना है, साथ में आपको किस पीपीएम का नीम आयल अपने पौधों पर इस्तेमाल करना चाहिए और ओरिजिनल नीम आयल आपको कहाँ से मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, हमारा चैनल पूरा टेरेस गार्डनिंग पर बेस्ड है और हमारे चैनल पर आपको टेरेस गार्डनिंग से रिलेटेड ढेर सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। आज हमारा टॉपिक है नीम आयल का, जिसमें हम नीम आयल स्प्रे के बारे में आपसे बात करने वाले हैं। सामने जो आप देख रहे हैं ये नीम आयल है 1500 ppm का। अब आखिर ये ppm क्या होता है, तो ppm का मतलब होता है पार्ट्स पर मिलियन, मतलब 10 लाख जो हिस्से हैं उसमें एक हिस्सा। तो ये 1500 ppm है, तो मान लीजिए कि 10 लाख जो मान लीजिए 10 लाख लीटर में 15,000 लीटर नीम आयल हमें मिल रहा है। इसी तरह से जो नीम आयल होता है वह क्या होता है, तो उस पर बात करते हैं। तो ये नीम आयल जो है ये निकाला जाता है नीम की निबोली से। ये जो आप देख रहे हैं सामने, ये नीम की निबोली है, इससे नीम आयल निकाला जाता है और यह कोल्ड प्रेस मेथड से निकाला जाता है, तो इसमें किसी भी तरह के केमिकल का इस्तेमाल नहीं होता। और इस नीम की निबोली में एक तत्व पाया जाता है azadirachtin, जो कि हमारे पौधों को कीड़े मकोड़ों से बचा के रखता है। यह जो तत्व होता है यह जो हमारे पेस्ट हैं उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होता और वह इससे दूर भागते हैं। इसलिए इस नीम आयल का इस्तेमाल आप गार्डन में लगे हुए सभी पौधों पर कर सकते हैं। इसे कैसे इस्तेमाल करना है उससे पहले जान लेते हैं कि आखिर यह किस किस तरह के कीड़े मकोड़ों से हमें आ, हमारे पौधों को प्रोटेक्ट करता है। तो यह लगभग सभी तरह के सकिंग पेस्ट जो कि पत्तियों के पीछे होते हैं, white fly, green fly, yellow fly, fruit fly, इसके बाद ये जो है मिलीबग, एफिड्स, स्पाइडर माइट, इनको भी कंट्रोल करता है। साथ में यह आपको जो है जो कैटरपिलर होते हैं या जो पत्ते कुतरने वाले जो जो इल्लियाँ होती हैं उनको भी कंट्रोल करता है। तो दोस्तों, कहने का मतलब है कि जो नीम आयल है यह एक तरह का एक कंप्लीट मेडिसिन है आपके पौधों के लिए और इसका इस्तेमाल कर आप अपने ऑर्गेनिक गार्डनिंग में पौधों को कीड़े मकोड़ों से बचा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है और कितना लेना है। ये 1500 ppm का नीम ऑयल है दोस्तों, और यह नीम ऑयल आपको मिलेगा हमारी वेबसाइट ऑर्गेनिक बाजार डॉट नेट पर। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसको ख़रीदने की लिंक दे दूंगा, वहां पर जाकर आप इसे खरीद सकते हैं। तो यह नीम ऑयल आपको इस्तेमाल करना है। सबसे पहले तो देखिए ये है ऑयल। तो कोई भी तेल जो है वो हमारे जो पानी है उसमें घुलता नहीं है, तो इसकी हमें लेनी है पाँच एम एल की मात्रा। देखिए ये हमारा मेजरिंग कप है और इसमें हम ले लेंगे पाँच एम एल। तो यहाँ से देखिए हम ले लेते हैं, ये देखिए ये पाँच एम एल है। और अगर आपके पास इस तरह का मेजरिंग कप नहीं है तो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि एक स्पून जो आप लेंगे तो एक स्पून जो है टी स्पून आपका नीम ऑयल आपको लेना है। इसको हम इस तरह से देखिए पानी में हमने डाल दिया है और यह बिल्कुल भी अब पानी में घुलेगा नहीं। देखिए ओरिजिनल नीम ऑयल की यही पहचान होती है, आप देख सकते हैं। तो देखिए ये पानी में बिल्कुल भी नहीं घुला है। अब हमें क्या करना है, इसे पानी में घोलने के लिए हमें आधा चम्मच दो से तीन ड्रॉप देखिए हमने ले लिया। ये ये डिटॉल हैंड वॉश है, आप कोई भी हैंड वॉश या फिर डिश वॉश ले सकते हैं। और इसे इस तरीके से आपको घोलना है। थोड़ा सा हम इस मेजरिंग कप में भी डाल देते हैं और फिर इसे हमें अच्छे से देखिए हम यहाँ इसको चलाने वाले हैं। और जैसे ही हम इसे चलाएंगे और हमारा पूरा जो नीम ऑयल है वह अच्छे से इस पानी में डिजॉल्व हो जाएगा। और अब इसका स्प्रे जब आप अपने गार्डन के पौधों में करेंगे तो यह पूरी बराबर मात्रा में फैलेगा और इसका असर भी अच्छा होगा। तो आपको इस तरह से नीम ऑयल को घोल लेना है और हैंड वॉश ज़रूर मिलाना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि हैंड वॉश नहीं मिलाते हैं, उससे क्या होता है कि आपका जो नीम ऑयल है वह सही से काम नहीं करता है। इसके बाद देखिए इस तरह का स्पेयर पंप आप ले लीजिए। ये स्पेयर पंप भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से ख़रीद सकते हैं। ये जो हमने नीम ऑयल बनाया है इसे हम इस स्पेयर में भर लेंगे और इसे चलाना बहुत ही आसान होता है। ये High Pressure spare Pump है दोस्तों, और इस स्पेयर पंप में हमें स्प्रे अच्छे से होता है, इसलिए इस तरह से high pressure spray pump use कीजिएगा। देखिए हमें एक लीटर पानी बनाना है, घोल जो बनाना है, तो हम इस तरीके से और पानी हमने इसमें भर दिया है। अब इसके बाद हम आपको बताते हैं कि इसे स्प्रे करना कैसे है। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों। साथ में अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता हूँ सही इन्फॉर्मेशन, अच्छी इन्फॉर्मेशन, ताकि आप ऑर्गेनिक गार्डनिंग कर पाएँ। इसे अच्छे से हमें लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद आपको देखिए इस तरीके से इसे इसमें प्रेशर बनाना है पंप की मदद से। आप इसको चलाएंगे तो इसमें इस तरह से प्रेशर बन जाएगा। प्रेशर बनने के बाद आप चेक भी कर सकते हैं। देखिए इस तरह से ये प्रेशर बनेगा और काफ़ी अच्छा प्रेशर इसमें आ गया है। तो इसके बाद आपको स्प्रे कैसे करना है वो मैं बता दूं, क्योंकि वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान देनी है, क्योंकि ज़्यादातर दोस्तों ये जो आप सामने देख रहे हैं ये हमारा बैगन का पौधा है और देखिए हमें स्प्रे करना है इस तरह से पत्तियों के पीछे और जो है पत्तियों के पीछे करिए। देखिए इससे आप इस नोजल को सेट कर सकते हैं। पत्तियों के पीछे करिए और पत्तियों के ऊपर करिए। तो यहाँ से हम इसमें एयर प्रेशर हमने बना लिया है और हमें इस तरह से अब हमें स्प्रे करना है। देखिए प्रेशर बनाने के बाद कितना अच्छा इस पर प्रेशर आता है। पत्तियों के पीछे ज़रूर करना है और पत्तियों के ऊपर भी करना है। तो ऊपर करिए, पीछे करिए और इस तरह से पूरे पौधे पर नीम आयल का अच्छे से आपको स्प्रे कर देना है। स्प्रे करने का समय आपको चुनना है सुबह या फिर शाम को। दोपहर में बिल्कुल मत कीजिएगा या तेज़ धूप जब हो तब आपको स्प्रे नहीं करना है। तो हमेशा ध्यान रखें, सुबह के समय स्प्रे करें या शाम के समय आपको स्प्रे करना है। इसके बाद दोस्तों जो सेकंड मेथड है वह है पानी में नीम आयल को मिलाना। देखिए ये कैन है, मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हमें कैसे तो दोस्तों देखिए इसमें हमने दो लीटर पानी लिया है। अब हम इसमें मिलाएंगे 10 एम एल नीम आयल का और 10 एम एल के लिए आप देखिए मैं चम्मच से बता देता हूँ। तो दो चम्मच हमें लेनी है, एक चम्मच और यहाँ पे इसकी ये दूसरी चम्मच। तो दो चम्मच हमने नीम आयल लिया। और दोस्तों ये काफ़ी अच्छा नीम आयल है, बिल्कुल ओरिजिनल क्वालिटी का है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, फिर आपको फ़र्क दिख जाएगा अपने गार्डन के पौधों में। और कीड़े मकोड़ों से बचाने के लिए बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीका है, 100% बायोडिग्रेडेबल है, इंसानों के लिए इसमें बिल्कुल भी खतरा नहीं है। और यह जो है धीरे धीरे जैसे आप मिट्टी में मिलाएंगे तो मिट्टी में मिल जाएगा और इससे जो मिट्टी में होने वाले हमारे गुड बैक्टीरिया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म और साथ में जो केंचुए होते हैं उनमें किसी भी तरह का जो है नुकसान नहीं होता, तो उनके लिए यह फ़ायदेमंद है। और हार्मफुल जैसे कि निमिटोड्स, आपने ज़रूर सुना होगा जो निमिटोड्स की बीमारी होती है जिसमें पौधा अचानक से सूख जाता है, जिसे जड़ गांठ कहा जाता है, उस रोग से बचाने के लिए आपको मिट्टी में नीम आयल का स्प्रे ज़रूर करना चाहिए। इसे अच्छे से सेक कर लीजिए, जो भी आपने पानी में जैसे घोला है, वैसे तो हमने पानी में घोल कर दिया है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और अब इसे मिट्टी में कैसे देना है देखिए मैं आपको बता देता हूँ। तो ये हमारा बैगन का पौधा है जिस पर हमने अभी स्प्रे किया था। इसी में देखिए हम यहाँ पर नीचे जैसे नॉर्मल वाटरिंग करते हैं उसी तरीके से हम दे देंगे इस नीम आयल के पानी को।
और इस तरीके से हम दे देंगे। और दोस्तों, कभी आपके पौधे पर बहुत ज़्यादा पेस्ट अटैक हो तो आप इस तरह से कैन की मदद से भी अपने पौधे को इस तरह से नहला सकते हैं। तो इस अगर स्प्रे पंप नहीं है तो ये भी कारगर तरीका है। अगर बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़ों ने अटैक किया है तो आपके पौधे उससे बच जाएंगे। और इस तरह से ये पंद्रह इंच के ग्रो बैग में जो है हमारा बैगन का पौधा लगा हुआ है। और देखिए इसको हमने पूरा नीम आयल स्प्रे हमने इस पर किया और नीचे हमने मिट्टी में भी नीम आयल दे दिया है। अब ये पौधा हर तरह से कीड़े मकोड़ों से सुरक्षित है और इसे हम रिपीट करेंगे हर हफ्ते। अगर पौधे में बहुत ज़्यादा पेस्ट अटैक हुआ है तो आपको रिपीट करना है दो से तीन दिन में एक बार। और अगर आप इसे प्रोटेक्टिव मेथड के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इस नीम आयल का आपको स्प्रे करना है हफ्ते में एक बार। और डिपेंड करता है, अगर आप दो तीन बार यूज कर लेंगे तो फिर आपको हफ्ते में भी यूज नहीं करना पड़ेगा, फिर आप महीने में एक बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स कर ज़रूर बताएं। और ये नीम आयल ख़रीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से इसे ख़रीदें, काफ़ी कम दामों में और ओरिजिनल क्वालिटी का मिलेगा। साथ में इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और देखते रहें हमारा चैनल टेरेस एंड गार्डनिंग। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।